पनी बट फैक्ट सुपर कॉंस्टिपेशन इन फ्लोरीडा लिजार्ड नमस्कार दोस्तों जी हां बिलकुल आप सही सुन रहे हैं सुपर कॉंस्टिपेट फ्लोरीडा लिजार्ड जो आपने पढ़ा है वो बिलकुल सही है छिपकली को कब्स हुआ है आम तौर पे कब्स जो है कॉंस्टिपेशन ये एक लाइफस्टाइल डिजिज है और ये काफी कॉमन चीज है ऐसा स्टडी किया गया है कि वर्ल्ड की 12% पॉपिलेशन इस सफरिंग फ्रॉम कॉंस्टिपेशन पूरे वर्ल्ड में 12% लोगों को ये बिमारी है सवाल अभी ये हो रहा है कि क्या अनिमल्स को भी कब्स होता है अनिमल्स को भी कॉंस्टिपेशन होता है तो उसी का जाव है हाँ होता है दोस्तो वेटरनरी की जो बुक्स है वो बुक्स में अनिमल्स कॉंस्टिपेशन की डिस्क्रिपेशन दी गई है और animal constipation जो है उसका diagnosis, उसका treatment वगेरा का description बहुत ही detail में दिया गया है मतलब कि animals में constipation होना common सी चीज है आम तोर पे जो पालतू जनावर है, pets है उसमें constipation होना आम बात हो सकती है क्योंकि उसकी जो food habit है वो हमने काफी change कर दी है उसकी जो wild में food की style होती है वो और हम जो उसको food दे रहे हैं उसमें काफी फर्क है इंटरनेट पे wiki how में ये अच्छी तरह से describe किया गया है कि animal constipation की treatment कैसे की जाए ये चीज बहुत ही अच्छी तरह से describe करती है कि pets में constipation होना बहुत आम बात है दोस्तो जू में रखे गए rhinosaurus को constipation हुआ था और ये constipation की detail जो है वो 2017 में scrolled out इन पे publish होई थी उसका मतलब ये होता है कि wild animals को भी constipation होने के chances होते भी है अब सबसे अजीब चीज यहाँ पे सुरू होती है चिपकली जिसे देख के हमें कुछ गिन होता है कुछ अजीब सा लगता है क्या हम ये सोच सकते है कि ये चिपकली को भी constipation होता है जी हाँ बिलकुल देखिए क्या research कहता है Northern Curly-tailed Lizard एक ऐसी Lizard है जिसकी मुझ जो है वो curl है इसलिए उसको Northern Curly-tailed Lizard ऐसा कहा गया है scientific name से हमें बहुत लेना देना नहीं है चुकि टेक्निकल लोगों के लिए वो important है हम सीधा उसकी detail पे जाते है University of Florida के कुछ scientist जो Florida में Lizard मिल रही है population जो है Lizard की उसी के उपर study कर रहे थे तब ये अजीब सा research सामने आ गया अजीब सी fact सामने आ गई वैसे तो ये जो Northern Curly-tailed Lizard है वो basically Cuba के आसपास के Bahama और Cayman Island जो है वहाँ से एक जमाने में introduce की गई थी मतलब कि वो invasive species Florida में थी natively Florida से नहीं थी जब ये Florida में introduce की गई तो उसका जो wild food है वो wild food में कुछ change हो गया Natalie Clunch एक ऐसी research scholar है जो Florida के lizards पे research कर रही थी उसी time उसको एक आसी lizard मिली जिसकी size approximate size की comparison में बहुत ही ज़ादा थी वो उसका pet बहुत ही बड़ा था आम तोर पे ये बड़ा pet जो है वो ये expectation से होता है कि अभी वो egg laying condition में है आगे जाके वो egg laying करेंगी लेकिन जब ये study detail में किया गया तो पता चला और experience के base पे पता चला कि ये eggs नहीं है लेकिन northern curly tail lizard के pet में कुछ और है क्योंकि पकड़ी गई थी वो size में काफे different थी उसका detail analysis, detail research study करना जो है वो मुनासिफ माना गया और उसकी study laboratory में सुरू हुई और ये study में काफी सारे advanced techniques और instruments यूज किये गए दोस्तो थोड़ी सी अजीब बात लगती है लेकिन lizard का computational tomography scanning मतलब की city scanning किया गया और ये city scanning के बहुत ही अजीब result मिले जब ये city scanning किया गया तो पता चला कि उसके body का जो 80% part है वो undigested food से बढ़ा हुआ है मतलब कि body में काफी कुछ undigested food आम तोर पे कहा जाए तो cubs पढ़ा है उसकी पूरी 3-dimensional study की गई ribs में वो कितनी हद तक फैला हुआ है वो सब analysis किया गया computer से models develop किये गए और जब पूरा computational tomography scanning की result भाहर निकले तो वो चौकाने वाली थी Edward Stanley जो की digital discovery and dissemination laboratory Florida museum of natural history के director है वो ये बहुत ही detail में study करते हैं और उसने कहा कि ये बहुत अजीब चीज थी कि इतनी ज़्यदा quantity में undigested food कब्स जो है वो कैसे ही कठा हो गया और इतनी छोटी body में इतना सारा food कैसे है ये बहुत ही अजीब सी बात थी कि body weight के हिसाब से 80% जो है वो constipated part कब्स था मतलब कि एक 60 kg के weight के person की study की जाए और उसमें 80% मतलब 48 kg undigested food कब्स उसके पेट में निकले तो बहुत ही quantitatively बड़ी बात हो जाती है आम तोर पे lizard जो है उसका food है insects और insects के साथ वो scents मतलब की rate भी खाती है लेकिन यहाँ पे जब फ्लोरीडा में यह lizard इंट्रोड्यूस की गई तो उसकी food habit में एक नई चीज एड़ हो गई और वो नई चीज थी junk food पीजा का जो ग्रिज है पीजा के उपर जो हम toppings लगाते हैं scientist का यह मनना है कि यह toppings की वज़े से उसके पेट में कब्स हो गया, constipation हो गया junk food कितनी हद तक wild life को परेशान कर सकता है, harm कर सकता है उसका यह बहुत ही interesting case है हम wild animal को कैसे कैसे disease हमारे junk food से देते हैं यह अभी यह lizard के case study से प्रूव होता है अब यह 80% body weight तक cubs होना एक wild animal के लिए, wild lizard के लिए because of the pizza, यह एक चौंकाने वाली बात है और यह हमारे लिए alarming है कि हम environment को, wildlife को कितना नुकसान पहुँचाते हैं और देखने वाली चीज यह भी है कि यह wild animal को जब इतना नुकसान करता है तो इतने junk food जो है, वो junk food हमारे लिए कितने harmful होंगे आम तोर पे junk food की काफी discussion होती है, वो कभी और discuss करेंगे हम लेकिन wild के case से यह पता चल रहा है कि junk food is harmful to everyone यह जो पुरा study है, वो Society for Studies of Amphibians and Reptiles के herpetological review में publish होई थी और reference जो है वो description में दिया गया है, link भी दी गई है वो काफी सारे और भी magazines में इसकी detail websites पे magazines में publish होई थी, newspaper में publish होई थी सबसे ज़्यदा और सबसे original और authenticated detail आपको Florida museum की जो website है, उसी में से मिल जाएगी तो दोस्तो, ऐसे ही कुछ research, ऐसे ही कुछ information, ऐसे ही कुछ research news लेके, विज्यान वेथ विशाल मुलिया में हम आपके साथ रहेंगे, studies करते रहेंगे, explore करते रहेंगे, नई-नई बाते सीखते रहेंगे, so be with us, thank you very much, खुब खुब धन्यवाद, आभार, जय हें, जय पार